आपको दिखाते है कि कितना गरम पानी है तो आपको बनानी है तो चलो बना लेते हैं करो अपनी जो भी करना है आपको तो यह देखिए मज़े ले रहे हैं सारे लग कैसा लग रहा है आपको सुकुन मिल रहा है समझा आ रहा है बहुत बहुत ज्यादा गरम पानी है यहाँ तो अब हम भी जाते हैं हboo है ना आहान के लिए तक अ किटना गरम पानी है पर को वाँ पिए कर दोस्त नहाहा हु तो आप hoण्ड को ऑप प्रॉपरा भोष ढदा लग रहा है चैज परोप ju Abi अज भी है किए भी है बहुत गरम पानी हाँ हुआ हुआ है अगर निकाला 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 तो डाइस गरम पानी है वैं अब निकाल। बहुत गरम पान है यहां और मज वही आ रहे हैं, एकदम और निकाल दू, ठीफिन काल दो, जी अज़े थी तो दूड़ी मैं आज़े हैं हुँ तो गैस बिका दिखाते आपको कि नेकड आपको टांजले करना है मैं आखे इस काल, यह परिखान को अगे नेक्स वीडियो में आगया इस जिखाते आपको बजनात के दर्शन तो गाईज मनी भाई मनलब कैसा एक्सप्रेंट था आपको इन्जोई फील हुआ और हलका एकदम बदरी विशाल के दर्शन करके एकदम लब एकदम मस्ट हो रहा है अभी हमच्छी बट जी है नहीं तो मनलब माईड एकदम कमजोर सा हो गया था तो अभी एकदम मस्ट लग अभी प्रेस माइड लग रहा है तो लब काफी अच्छा रहा लब नहांके अभी अब बदरी विशाल के दर्शन करेंगे फिर और तो अगर आप भी आएं तो यह जो है खुंड एक बार नहें जरूर और मजा आ रहा है और साबन लेके प्लीज कुंड में ना जाएं क्यों लौ और यहां पर अवहाँ आप साबन लगा के नहा सकते हैं जो इदर है यह पीछे दिख रहा है यह अलकननदा नन दी है और मनी भाई नहा कर दो फिर जइना करेंगे आप तो यहां कपड़ दो सकते वो है इसके अंदर तो पीछे दीख रहा है यहां पे ऊसके अंदर ए तो मज़ा आघा है या बहुत आ रहा है अहां सुकुन मिल रहा दिल को तो फाइनली गाइज हम होचके तयार अब जाएंगे आगे आपको बद्री विशाल के दर्पन करवाएंगे और तयार होके एकदम मस्त तो अब चलते हैं अपना और मौसम भी एकदम खराब हलकी बुंदी बांदी हो गही है यह दिख सकते हुआ आप चलते हैं अरे तो एक दो सेल्फी भी ने लेते हैं इतर अराम से तो यहां अलग नंदा नदी बह रही है और यहां मलव हम सावन का यूज कर सकते हैं अपने पड़े दोके साफ कर सकते हैं और यहां पर मुलव सावन नहीं अलाओड है तो गाइज यह सारी तिजहें तिहन में रखनी पड़ती है जब मुलव आप पविछ इस्थान पर दर्फन करने आब तो चलते हैं अब बदरिविशाल के तरफ चलते हैं उपर उपर को और यह रास्ता है अब जाएंगे बदरिव के जाने हैं अभी तो सायद फाटक खुले नहीं और चटाव भी कुछ लानी रखा है अब यहां पर है श्री आदिकेस्वर मंदिर अब बैल बना होगा है अब यहां पर व्यारी चल रही है अब यहां पर व्यारी कल रही है और यह है बदरिवनाद खाम है कि अंदर जाने सकते हैं तो कि अभी खाटक खेले नहीं है यहां पूरा व्यू पहाड़ों का भी तो यहां से पूरा दिखाएंगे आपको बदरिना आता हम तो यह देखिए गाइस यह और फोटो भी क्लिक कर लेते हैं और यह विक्याफ फाटक खुले नहीं अगर खुले होते तो फोड़ी आगे जाते हैं और यहां पर अभी काम चल रहा है अब चलते हैं घर की तरफ बाकी आपको जब आएंगे अपने बार और यह देखे वासरी अलाला नदी तो काफी अच्छा मनलब अब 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 तो गाइस यह मलब बद्रिनाथ दहाम है को कि इस चमोले जनकत में है और अलग नंतर नदिंग किनारे आपको बता चुका हूं मैं और मलब यहां नहां के जो फुर्ण में नहाए बहुत फ्रेश फील्ट हो रहा है भी तो अब आज मलब पहली बार बद कि तरफ तो वीडियो अच्छी लगते है तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब प्रीज पैला चंड़ जरूर दवाए यस बाई तो यह देख सकते आप बरिदनाथ धाम और यह देखे पीछे सामने को मलब पहाड दिख रहा है उससे उधर मलब एक्दम बर्पिला प तो गाइस अब चलते हैं बेरे-देरे और घर के तरफ यह है सीडिया रुक जारा मनी क्यों पीडियो बढ़लता हो है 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 फाइनली बद्रविशाल के दर्सन होगे और यह देखे और दुबारा आएंगे फिरते यहां जब कपाड़ खुलेंगे कभी तो मौका में देगा तो तो चलते हैं अब जया बद्रविशाल पोल के चलते हैं और वीडियो आपको अच्छी लटे तो लाइक से कमेंट प्लीज तो जया बद्रविशाल चलते हैं अब घर के तरफ क्योंकि अभी बहुत लेट हो रहा है और फिर से एक बार नजा रहा यह पूरा तो एक बार मन्नत मांग लेते हैं मन्नी भाई मांग रहे हैं तो हमें मांग लेते ही तफकाड़ी कि यह बद्रविशाल यह लाष्ट जो सिमा प्रांथ है यहां के मनलब जो नजदिकी यह देखिए स्रीव बद्रनात धाम के समीब दर्सनियस्तल तो यहां पे पूरी लिष्ट है आप पड़के मनलब फिर यहां पूरा मनलब दर्सन कर सकते हैं जो अपार मनलब लुट है यहां लोगे यहां प्रांद कर सकते हैं कि यहां बद्राद कर सकता हैं